वेलकम तो स्टेडी ग्लोस और फॉम टाइम वी विल स्टार्ट रिसर्च आपिट्यूट मैराथन और मिशन ज्यारफ अभी जो रिसेंटली एक्जाम्स हुए है वहां पर भी चीज़े अनलाइज हुए है दाट इस नो पर्टिकुलर पैटर्न कि वह यहां से पर्टिकुलर स प्रटिकुलर फॉल चेडर केम जा सब करदेंटिकुलर कि फ्राइज के पर्टिकुलर यहां पर्मी विल्याइए क्परद्ट्यूजेंगर कि आपका प्रटिकुलर में अनौन चिज़ेंट चीजें conceptual ज्यादा आती हैं एंटए एंटए conceptual पेपर ज्यादा कंडग करती आज कंपेर टू वाप्टू आपको अंडरस्टाइंड करनी है छीजे सिर्फ रटना नहीं चीजों को भीकोज जब अगर वो चीज आप में जस्क्राइम की है तो आप एसलेशन बेस को क्लिक नहीं कर पाओगे सो लेट्स केट स्टार्ट विशिंग यू आल्ल वेरी बेस्ट अगर आप में से किसी को भी वॉल्यूम स्लो फास्ट स्पीड में कुछ भी इश्यू होता है और आप में आपने सक्राइब कर आप एक्जाब कर सकते हैं पकर आपने से बेस्ट यू आपने यू फॉपक्रां यू पीस्फिल आपको एक्जाम से देने से कुछ टाइम पहले अपनी पूक्स को बंद करके अराम से पीस्फुल होके आप एक्जाब हॉल में जाए वहां पे बैट के आराम से कुशिश करो कि पेपर आप बहुत पीस्फुली समझो विकोज आप हैपसरेडली आंसर करोगे तो स्कोर नहीं बनेगा आपको बहुत पीस्फुली पेपर देना पड़ेगा और मुझे फॉलो करने के लिए या पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड़ चीज़े पूछने के लिए बिकोज इंस्टागराम पेएवरी सिंगल डे कीप ओन पोस्टिंग डिफरेंट तिंग्स जो भी चीज़े नौलेज जो भी चीज़े शेयर मुझे आती है यह जिन चीज़ों मुझे इंटरस्ट है So, you can follow me on Instagram also. This is my Instagram ID. So, let's get started. सबसे पहले रिसर्च होता क्या है एक एकरम है देखो री प्लस सर्च रिसर्च डो वर्ड्स का कंबाइंड एक बनाया गया है जोड that is री और प्लस सर्च हम सबको पता है कि सर्च का मतलब होता है डूनना कोई चीज डूनना रिसर्च का मतलब होता है फिर से फाइंडिंग करना अगर आपको इसकी रिलेटेड ही एक नॉमल सा सवाल बनता है कि रिसर्च होता ही क्या है तो रिसर्च इना वेरी सिंपल मतलब होता है जब किसी चीज की फिर से फाइंडिंग करते है आप जो यह है यह रिसर्च का एक एक रिसर्च का एक सिनोमिस टाइप बनाया है जिसको हम वी विल ट्राइटू अंडरस्टाइड इड रिसर्च का आर है दाट इस रैशनल वी ओफ तिंकिंग एक्सपर्ट एंड एक्सटिव ट्रीटमेंट हमें सही तरीके से ट्वीट करना है जो जिस फील्ड में जाओंगी वहां पर बहुत बार क्रॉनिकली आपको स्टेप्स लगाने के लिए आते हैं कि इंक्रीजिंग एडिक्रीजिंग और मैं लगाओ वह वाले सवाल बहुत पीसफुली आपको सौन समझके करने और ऑनेस्टी और हार्ड वर्क और वेसी बात है आप किसी का चुरा करेंगे ना बिना पॉर्पस के तो हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे तो सबसे पहले क्या है किसी भी निव फिनॉमेना से समझ लो हम आई सीटी को समझना चाहते हैं कि यह कैसे इंपक्ट करती है एडिकेशन सिस्टम में या स्कूल में या इंश्यूट में तो हम उस पर्ट पड़ते हो यह नियू आथर्स की नियू पब्लिशन पड़ते हो अपडेटेड पड़ते हो तो उसका मतलब क्या होता है कि उन्हें नहीं नहीं चीज़े जो भी है फिर से सर्च करके रिवियू करके वह चीज एडिकी है इन्वेस्टिगेट करना है ऑफर सलूशन करना है सलूशन अब हमें पता है कि एडियास में हम इंटरनेट की फेसल्टीज नहीं है तो वहाँ पर बेटर ऑलटरनेटी होगा बच्चों को और वेटर वे में इन्वाल्व करने का हम भी लिवी का यूज कर सकते हैं टीवी का यूज कर सकते हैं चांश्रक्ट और पांस क्या एसी motivation होगी क्या हमें motivate करता है उस रिचर्च को कंडग करने के लिए सबसे पहले पाथ जर्च होगी हमारे थीज़स सही होगी तो हम इसके लिए क्षाइब करने के लिए किसी पांडर सेंस्टिवीटी पर पढ़ रहे हैं या चाइल पर पढ़ रहे हैं सेक्स पर पढ़ रहे हैं तक हमें नहीं पता हैं हमने इंट्यार कोशश कर रहे हैं inter-actual satisfaction, obviously बात है जब हम कोई चीज पढ़ते हैं सीखते हैं समझते हैं learn करते हैं retain करते हैं तो हम किस चीज के capable होते हैं नया concept समझने का जब पढ़ाई को बहुत conceptual होगे यह exam से इलवा भी आपको बहुत कुछ दिखा देगी service to the society आप सब कर रहें नेशन को आप पर्टिकुलर्ली कोई चीज की खोज कर रहें जैसे आप ICT कर लेटेट टू पढ़ रहे थे फार फ्लंग एरियास में तो अब इसी बात है जब अपनी रिकम्डेशन दो होगे क्या क्या करना है वो सुसाइटी की हेल्प करें और पूर विच् सब्सक्राइब करने के इन्पूट फॉर पॉलसी डिसिजन मेकिंग जब भी पॉलसी होती है तो वह कहां से ही सब चीज़ें क्या करना है क्या नहीं करना है अब बात है जो रिसर्च फाइंडिंग्स होती है उसको देखके ही लॉज वगरा फ्रेम किये जाते हैं आप रिसर आचा है मामा हरिष्टार है गलत है उसको देखे बिना हमें क्या करना है उसके करेक्ट रिजल्ट्स देने रियालेबिल्टी अगर मैंने टू प्लस टू एक बार फॉर आया तो इक मींस वह तू प्लस टू फिर बाद में भी फोर ही आना चाहिए अगर वह त्री आगया वह गलत है वालेडिटी उसकी एकुरेसी जो मैं चाहती थी खोज करना उसकी खोज हुई एकुरेसी अगें रिलेटेड टू वैलेडिटी जो मैंने इंफॉर्मिशन यूज किये वह सही है अच्छी है एकदम करेक्ट है जन्रेबिल्टी कि जो मैंने खोज निकाले अब उब व हम चाहते हैं कि उसके अंदर जन्रेबिल्टी हो और वह फेमलारिटी ला पाएं लाजर पॉपलेशन से इंप्रिकल हम है बिना सोचे समझे नहीं करेंगे हम चीज़ को देखेंगे रिकॉर्ड करेंगे अब्सर्व करेंगे एक्स्पीरियंस करेंगे राशनली क्या करेंगे उस पर आक्ट करेंगे सिस्थमाटिक होगा हम अपने काम को अपने डिजाइन को डिफर्ट डिफर्ट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे डिवाइड करने के बाद से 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 स्टेप पे जाएंगे से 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 थर्ड स्टेप पे जाएंगे और थर्ड से फोर्ड स्टेप पे जा बहुत बंड़ क्या होता है हमारी से principle नहीं अजिस्हेस on कि फरक नहीं पड़ते है dopamine से कोली जिस्वेड ठीक करती है कैसे यह वो क्या करते हैं दो ग्रूपस लेते हैं लोगों के ग्रुप 1 और ग्रुप B ग्रुप A और दन आपका ग्रुप B, अब इनके करते हैं ऑत सब्सक्वेजर गे ंका सोह ही बनाई हुई medicines दे रहे हैं for suppose one month और यह प्राक्टिकल है कि फाइनिंग हुई है अपने पे भी सर्च कर सकते हैं एक महिने के बाद वो देखते हैं कि जो ग्रूप A है वो भी इंप्रूव हो रहा है और ग्रूप B है वो भी इंप्रूव हो रहा है तो हैंस जो उनका यह हमार ग्रूप B पर ग्रूप A क्या है वो सेम रहेगा और findings यह है कि हाँ उनको सैकोलजी रगता है कि हमने मैडिसन खाई है तो वह रिकवर भी हो रहे हैं Cyclic यह line हमेशा याद रखना किसी ना किसी जगह पर आपको फायदा देगी ज़रूर Cyclic Q it starts जो आपकी research होती है यह problem से start होती है और problem पे ही end होती है it starts with a problem and ends in a problem logical यहाँ पर reasoning काम करेगी reason हमारा क्या होगा benefitory होगा हम reason के basis पे अपनी research लेंगे यहाँ पर sound basis for decision आप बिना मतलब कोई ऐसा decision नहीं आप बोलोगे कि नहीं सरनली आप सब यह कर दो वो कर दो नहीं हम आइस्ता इस्ता चीजों को proper way में क्या कर सकते है चेंज कर सकते हैं आप कुछ words है जो exam में exactly पूछे जाते हैं firstly है metaphysics क्या होता है यह branch of philosophy है जो deal करती abstract concepts से ज्यान देना है abstract जिन concepts को हम महसूस कर सकते हैं बलके जिन चीजों को हम छूँ नहीं सकते emotions, love, karma, good things such as being knowing, identity, time and space it is intimately connected with ipsomatology, ipsomatology क्या होता है the study of knowledge, जब भी हम knowledge को knowledge के purpose के लिए पढ़ते हैं that is known as ismetology, epixomatology क्यों important होती देखो आप पुराने जमाने के जम सो केरटरेस की बात करते हैं, प्लाटों की बात करते थे, यह लोग कुछ नहीं कुछ खोज रहता थे, कुछ नहीं कुछ knowledge acquire करने की कोशिश कर रहते, इनकी studies को ह कोई चीज खोजने की कोशिश करते हो, आप यह inductive और deductive वोड आपको बहुत बार दिखेगा, यहां पर आपको एक बार समझा देती हूँ, what is inductive and what is deductive, पहला हमारा inductive and then deductive, यह आएगा, assertion base में भी आता है, और चीज़े जब conceptual है, तो आपको समझना भी बहुत ज़रूरी, inductive में हम specific to journal जाते हैं, और deductive में हम journal to specific जाते हैं, जैसे for example, जो भी आपके teacher है, आपको समझा रहे हैं या classroom में कोई बैसे activities हो रही है, वो आपको समझाने के लिए क्या कर रहे हैं, पहले आपको inductive में क्या करेंगे, वो आपको simply बताएंगे, कि राम is mortal, so catarist is a mortal, hence all human beings are mortal, वो सब इस दुनिया से एक नएक दिन चले जाएंगे, तो ये inductive है, क्यों? क्योंकि पहले इसने specific एक इंसान की बात की, फिर इसने दो इंसानों की बात की, फिर इसने क्या किया, एक journal अपना concept दिया, लेकिन हम deductive में क्या करते हैं, deductive में पहले journal होता है, वो बोलेंगे, all men's are mortal, hence all men's are mortal, then आपका राम is mortal and शाम is also mortal, it means उसमें पहले journal चीज़ थी बात में वो specific पे आए, तो उपर वाली के आपकी deductive है, नीचे वाली inductive, rationalism में हम क्या करते हैं, पहले journal चीज़े देते हैं, then जाके हम उसको particular में लाते हैं, empiricalism में हम क्या करते हैं, पहले हम sense experience करते हैं, चीज़ों को observe करते हैं, उसके बाद उस चीज़ को हम end पे जाके journalize करते हैं, अब कुछ schools हैं जो आपको देखने हैं, there can be money approaches to carry out the research, some of them have been mentioned below for the sake of comparison, post positivist is, यह क्या करना चाहता है, to discover the laws that are generalizable and govern the universe, जो हर जगा same हो, पानी हर जगा available है, तो पानी के related कोई theory जो हर जगा applicable हो, constructivist होते हैं, यह मानते हैं कि जब एक छोटी सी knowledge हमारी पुरानी होती है, वही knowledge नहीं को conduct करती हैं, और जब भी हम कोई चीज समझते हैं, वो दोनो का combine करते हैं, एक lesson में आपको मैं आपने क्या समझाया, alphabet समझाये, और दूसरे lesson में वो आपको समझाएगी कि उनको जोड़ के कैसे समझना है, तो आप इन दोनों को क्या करोगे, combine करके अपना जो भी alphabet है, उसको create करोगे, transformative amnetic paragraph, इसमें क्या होता है, to destroy myths and empower people to change society radically, radically मतलब ए society को एकदम से change करना चाते थे, classless society लाना चाते थे, जहां पर कोई भी class नहीं हो, upper, lower, कोई अमहीर नहीं हो, कोई गरीब नहीं हो, सब को equally treat किया जाए, post-colonial indigenous research pragmat to change deficient thinking and pathogolic description, जैसे हम पता है कि हमारी जो superstitious सोंच है, या हमारी narrow mentalities है, उसको बदलनने के लिए ये theory आई थी अब classification of research, यहां से ही बहुत सरी चीज़े आपकी बनेगी, so please try to understand this particular thing in a very proper way, अपने पूरा कोच में मैंने ये चीज़े अलग-अलग से एक-एक topic करके समझाई है, as it is a marathon, जो भी possible चीज़े है मेरे से मैं वो आपको समझाती हूँ, objectives के basis पे, हमें objectives के basis पे findings निकाल लिए, तो हमारी research हो सकते है, descriptive जिसमें हम describe करेंगे, correlational, जहां पे हम दो जीज़ों में relation देखेंगे, जैसे smoking करने से क्या होता है, lung cancer होता है, तो हम relation चेक करें, explain करना है, कि इस चीज़ का क्या effect हो रहा है, और exploratory, जहां पे हम नई चीज़ ढूनना चाहते है, खोजना चाहते है, और experimental, जहां पे हम क्या करेंगे, experimental, outcome की basis पे क्या होता है, fundamental यह applied, दियान से समझना, आगे फिर से, फिर से समझाओंगी, यह आपका basic हो गया, and then applied वाला आपका क्या हो गया, जो हम उसको apply करते, deductive, inductive, quantitative होता है, जब अब major करोगे, अच्छा, एक class में 10 लड़के है, और 10 लड़की तो यह क्या है, quantity है, major कर रहा है, अब qualitative है, good students और bad students, उसको तो आप numbers में major नहीं करोगे, structured and unstructured, structured में जिसका एक pattern होगा, unstructured में जिसका एक pattern नहीं होगा, conceptual, जब आप concepts को clear करना चाहते हो, empirical, जब आप research conduct करते हो, on the basis of, कि हम कैसे experience करें, तो यह जो important है, जो बहुत बहुत बहु जाती है, so let me make you understand this, descriptive research can be of two types, cross sectional and longy juvenile, cross sectional होता है, suppose आपने एक school में 5 groups ले लिए, class 5, 6, 7, 8, 9, 10, आपने थोड़ थोड़े students लिए, उनकी studies की, तो काम खतम, आपको फादर उसका कुछ नहीं करना है, आपने different groups से different students लिए, longy juvenile में क्या होता है, हम एक ही particular class, जैसे हमने 10 class को observe किया, हम उसको आज 3 महीने के बाद करेंगे, फिर 2 महीने के बाद करेंगे, फिर कुछ हफतों के बाद करेंगे, हम एक ही जो area है, एक ही sample को बार बार study करेंगे, उस study को होलते है, longitude null, अब classification of research on the basis of application, apply कैसे होती है, सबसे पहले fundamental research जो हमारी होती है, उसे हम pure research कहते है, यह addition करती हमें knowledge में और applied में हम solution, देखा, अब हमने यह देख लिया, कि ICT के help से हम students को और अच्छा पढ़ा सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, नए-नए ICT के instruments, computers या बाकी सब चीज़े हम install करने की कोशिश करेंगे, fund raise करने की कोशिश करेंगे, और बाद में हम colleges और हम install करने की क करेंगे, तो जो हम यह सब चीज़े कर रहे हैं, तो यह हमने research से सीखी, अब हम उसको apply कर रहे है, real life में उसको use कर रहे है, discovery और invention, innovation और application, यहाँ पे हम नयाख हो जेंगे, और यहाँ पे हम उस चीज़े को use कैसे करना वो देखेंगे, यह mostly academic होता है, practical use in making problem solve, extensive nature, intensive nature, यह intensive है और वो external है, अब classification of research on the basis of inquiry mode, मैंने आपको inductive बताया, deductive बताया, inductive में हम क्या करते हैं, किसी एक specific to particular journal जाते हैं, और यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम journal to specific जाते हैं, अब most importantly, जो चीज़े हमें समझनी है, एक difference समझना है, हम उसको देखेंगे, क्योंकि इस difference के basis पे आपके बहुत सरे सवाल आपको समझा जाएंगे, qualitative research, quantitative research, सबसे पहले, obviously qualitative में वो क्या करेगा, गुन मेजर करेगा, quantity में वो माप सकते है, qualitative को हम माप नहीं सकते है, quantitative को हम क्या कर सकते हैं, major कर सकते है, इस approach को qualitative को हम कहते है, bottom आप, नीचे से उपर जाएगा, और आपका quantitative में उपर से नीचे की तरफ जाएगा, obviously बात है, अगर ये bottom आप बे तो क्या होगा, inductive reasoning method, observation, deductive reasoning, यहाँ पे होगी, verbal data, images, और यहाँ पे हम data collection करेंगे, अब किसी के गुन को तो हम data में नहीं माप सकते हैं, कि वो यह अच्छा ही करता है, humility है, बट हम quantity को माप सकते हैं, कि उसके कितने माक्स है, और इसके इतने माक्स नहीं है, qualitative holistic है, because हम एक ही में सब चीजे लाते हैं, लेकिन हम quantity में different sample use कर सकते हैं, अब सपोस्पोस 10,000 या 20,000 population है, किसी एक particular area की, हमें उन पर study करनी है, कि environmental changes में से, उन पर क्या effect पढ़ रहा है, तो हम 20,000 के 20,000 लोगों को नहीं जाके serve कर सकते हैं, उनको observe कर सकते हैं, उनको survey कर सकते हैं, तो what will we do, हम हर एक थोड़ा थोड़ा महले से, 10 लोग, 20 लोग, ऐसे सा करके, हम 20,000 में से 100 या 50 लोग चुनेंगे, तो जो हम यह बहुत छोटा portion चुनेंगे, इसको हम sample कहेंगे, तो यह याद रखना है, इसको हम क्या ब बाइस्ट हो, आप उसके मतलब सही नहीं हो, पहले external biases, आप चाहते हो कि आरे मीडिया में मेरी होज सची निकली, तो मुझे पर इंपाक्ट आएगा, परसनल बाइस, आप इतने क्या उपचा तो personal benefits हो, आपको particular कोई organization बोलती है कि हमारे लिए अच्छा अच्छा लिखो, तो प्रेजेंटेशन दे दोगे, acceptancy 22, आप क्या चाहते हो, उसका outcome, आप चाहते हो कि ये मेरी hypothesis correct proof हो, तो आप उसको correct proof करने के लिए कुछ भी alter कर दोगे, बट आप जब ये नहीं सौच दो कि मैं सही साबित हो रही हो या गलत, तब आप 22 नहीं हो, पालिस वाप 22 नस पूछी जाती है, तो ये क्या है, इट operates when people strongly want to believe a treatment in successful, कि जैसे sugar pill का मैंने बताया था, कि वो totally चाहते ही चाहते है, कि जो मैं sugar pill पे experiment करना चाहते हूं, वो पूरी तरह से क्या हो, 100% सही हो, features of action research, action research क्या होती है, ये immigrate होती है, ये एकदम से ली जाती है, बिकोज यहां पे pre-plant चीज़े नहीं होती है, और reality में उसी time, ये self-reverative होती है, core learnings होती है, goal of social sciences होती है, action research is a process, कैसे process है समझाती है, हमने कोई चीज़ प्लान किया, act किया, observe किया, reflect किया, यहां पे चीज़ खतम होई, फिर से revised plan होगा, फिर से reflect होगा, फिर से act होगा, फिर से observe होगा, and then if required thought, मतलब action research क्या होती है, plan, act, observe, reflect, revised plan, act, observe, reflect, ये exactly form है, ये जब तक आपका solution नहीं find होगा, ये अगर तीसरी बार भी चाहे उस चीज़ के लिए action लेना, तो ये action लेगी, तो इसलिए इसको क् है, action research, अब scope क्या है, research अगर हम पढ़ रहे है, education में है, तो वो क्यों पढ़ रहे है, सबसे पहले curriculum framing में help करता है, जैसे अब obviously बात है, जब भी हमें नहीं नहीं चीज़ है, अभी आपने देखा होगा, जितनी graduate courses, जितनी B.A.M.R. courses, जितनी master's courses है, या PhD courses, integrated है वो, integrated का है, अब हो change हो रहे है, अब सिर्फ science का student science तक ही confined नहीं है, history पढ़ रहा है, history के साथ साथ भी वो एक दो components पढ़ सकता है, extra subject पढ़ सकता है, science का student अगर चाहे social science पढ़ना, वो भी extra subject ले सकता है, तो हम चीज़े change कर रहे है, तो action, research किसमें help करेगी, हमें education में, staff development में, हम बार values, staff motivation, change कर सकते है, self, अब जो हमारा most, most, most important है, that is steps of research, इसको बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि मैंने पूरा एक जो summary है, वो यहाँ पर point out किये है, तो उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगी, कि कैसे ये चीज़े है, steps of research, सबसे पहला क्या step है, ये chronical order में ही लगाने के लिए आजाएगा, आपको चार ये तीन option होंगे, तो पहला क्या हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, दीसरा क्या हो सकता है, चोता क्या हो सकता है, ये वहाँ पर आपको सवाल समझना है, as I told you, आपके सवाल में ही कभी भी कभी बहुत बार जवाब होते हैं, तो आपको सवाल को पहले सबसे पहले बहुत अच्छे से समझना है, देखना है, observe करना है, उसके बाद answer लगाने है, सबसे पहले क्या करते हैं, formulation of research problem करते हैं, और research problem में हम क्या देखते हैं, literature review, क्या इसके बारे में किसने कभी लिखा था formulation of objective, यह यह चीज़े मुझा identify करनी है, identify research variable and major skills, formulating hypothesis, उसी टाइम हम क्या करेंगे, hypothesis भी formulate करेंगे, research design, उसका design कैसे होगा, कितनी population है, कैसे experiments करना है, developing data, क्या मुझे data खुद जाके observe करना है, या तो मैं secondary data use कर सकती हूँ, क्या मैं literature पुराना उससे चीज़ों को observe कर सकती हूँ अब मुझे samples select करना है, probability होती है, जहां पर हर कोई chance है किसी का आने का, suppose आप आपने एक jar में सभी students का नाम डाल दिया, जब भी jar open होगा, तो हर एक student का probability है कि वो आ सकता है, लेकिन जब आपने सिर्फ particular rule number, first to rule number 10 ला दिया, तो बाकी students तो आएंगे नी, तो वो non-probability हो गया, data के, then collecting data, observation, interviews, questionnaire, schedules, यह पूरी तरह से आप देखोगे, observe करोगे, देखो, अब आपने किसी को बोला कि, okay, मैंने observations करना है, या interviews contact करना है, या questionnaire method यूज करना है, तो आपने वो collect तो भी करना है, जिसे आपने अपने जो sample के questions बगला था, वो 20 लोगों को दिये, उनकी बाद में scale, अपना major करना है कि, अच्छा, इसका answer ये था, इसका answer ये था, उन चीजों को analyze भी करना है, processing and analyzing data, यहाँ पे वो अपने data को analyze करोगे, कि क्या मेरी hypothesis जो मैंने अभी तक सोचा था, अनुमाल लगाया था, वो सही प्रूव हुआ कि नहीं, at the end, writing report के points भी आते हैं कि, इनको proper chronicle order में लगाओ, सबसे पहले title page, जिस भी बारे में वो है, table of contents क्या, क्या चीज़े आपने उसमें समझाईए, chapters कौन-कौन से है उसमें, और bibliography, किसी को भी आपने reference कर लिए, then appendix, आप फदर कहाँ सा, अगर कोई वो पढ़ना चाहे फदर, तो वो क्या आगर resource यूज कर सकता है, relationship between independent and extraverness variable, अब देखो यहाँ पे जो आपका core relating है, या casual relations है, जो cars relationship है, आप smoke कर रहे हो, उससे आपके heart disease में भी problem हो रही है, और इससे आपका relationship और भी क्या आ रहा है, age उस person की क्या है, और उसका extent of daily exercise कितना है, तो यह extraverness variable है, जो इन दोनों के बीच में एक pillar बनती है, और यहाँ पे भी effect करती है, तो इस particular चीज़ को एक बार समझ लेना है इस chart को, अब हमें formulate करना है hypothesis, तीन एटी प्रपोजिशन लेनी है, वैलिटी, क्या वो वैलिड है कि नहीं, उसके बाद most causing formulaic hypothesis, specific to logical relation between two variables, दो variables के बीच में हमें relationship देखने है, क्या बहुत अच्छा weather conditions की वज़े से लोग ज़ादा work करते हैं, यह बहुत अच्छी conditions की वज़े से लोग lazy बन जाते हैं, तो दो variables के बीच में क्या relationship है, it should be simple, अब वैससी बात है, ऐसा hypothesis लोगें जो किसी को समझी नहीं आएगा, तो वो क्या करेगा, clarity होनी चीए, more objective होना चीए, और जो भी हमने theory बनाई है, उसको correlate करना चीए, यह नहीं कि आप पढ़ रहे हो, समझ रहे हो, ICT के बारे में, और आप hypothesis बना रहे हो, cooking के बारे में, तो वो कहीं पे भी correlate नहीं करेगी, descriptive होती है, relational होती है, explanatory hypothesis होती है, अब यह दो terms है, जो exam में हो सकता आए, कुछ important terms है, research की, आप एक बार इसको भी देख सकते हो, interpretive pragmat और western, interpretive में क्या है, usually associated with qualitative research strategies, जो आप qualitative, आपने किसी की improvement देखने, आपने किसी का motivation चेक करना है, तो वो interpretive में आएगी, worst 10 क्या होती है, जब आप work of German socials Max Weber, in social science such as anthropology sociology, interpretive process in which an outsider observes a culture atom, अब आप उस culture के नहीं हो, आप उस tribe के नहीं हो, लेकिन आप जा के वहाँ पर चीज़ें समझतों observe करते हो, तो आप इसके अंडरा होगे, एक्स पोस्ट हो, बहुत बाहर पूछा जाता है, इसलिए मैंने अलग से दिये है, जो आपकी research के end पर जब आपने outcomes निकलने हैं, पोस्ट माटम करते हैं, तो end है न, वो बन्दा तो बिचारा है खुद मर चुक है, बाद में हम अनुमाल लगाएंगे कि ऐसा हुआ था और वैसा हुआ था, classification of research, पहले भी हमने देखा, fundamental research, applied research, यह addition करेगा, यह solution देगा, यह discovery देगा, यह innovation देगा, यह academic है, यह practical using है, extensive है, and extensive in nature, अब एक टर्म है, छोटी सी, that is trigulation, यह क्या है, there are multiple relatives in social research, it is again solving a research problem in multiple ways, एक ही problem है, हम उसको different solution find करने की कोशिश करेंगे, ताकि, बहुत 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 है, कि कुछ चीज़े से हम COVID-19 था, तो हम सबने हर तराब की, जो हमाई researchers थे, doctors थे, scientists थे, हर किसी ने कोशिश की, कि हम इसका एक अच्छा solution ढूंट पाए, तो हम उसको क्या बोलेंगे, टाइक विलेशन बोलेंगे, अब हमारे पास independent variable है, and dependent variable है, independent variable वो, कि जिसका, उसको change करो, यह ना करो, बट वो वैसे का वैसा रहेगा, उसको, उसमें कोई alternations नहीं हैगी, और independent variable पे कौन depend है, dependent variable, कैसे, यहाँ पे, they become, they become the cause of another variable, it is variable manipulated by researcher in an experiment, independent को हम क्या करते है, change करते है, experiment करते है, dependent क्या है, outcome होगा, किसी भी response का, for example, in the study about impact of coaching on students' performance, coaching is independent variable, and students' performance is, क्या है, dependent variable, अब यह independent, na, coaching तो वैसे भी हो रही है, तो coaching independent है, इसका effect क्या students पर पढ़ रहा है, कैसे वो improve कर रहे है, क्या वो improve नहीं कर रहे है, वो हमारा क्या होगा, dependent variable होगा, अब यहाँ पे intervening variable है, और यह बहुत बार पूछा चाहता है, so you need to understand it in a very better way. 问 क्या वो is मौल में गडराएड़ बतार बतार को क्यों अथआ प्रेयं, तो ही है, तो क्या वो Altन Savior वी मौल इसका है, नो जो क्यों क्योंक्य बु度, keeping you jarहिए है, delivered to the झाल झाल आती बिसकुटे नहीं यह नहीं जी जाय तरवास्त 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 एक बार दसकना होंगी फिज़ा होंगी तरवास्त अच्छत तरवास्त नहीं विए बिसक्यट मेरी बाली ले जाओ शुटी मेरी तो बहारी है बाहर खाँ वाँ है. रहुंगा है नच्तों. मिरे गलाउस पहनले कर दो कर दो कर दो कोई कि कर दो कर दो दो कर दो werdकसे कहते है उज जवीन्व जवी मिवलत्रे सब्सक्मा सिर्ण चल में है झाल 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 माए झाल detective I don't care what people say he loves me कुर को दो हुआ है झाल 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 यह नहीं मैं भी गहायाqu श्राहि झाल घाल जेंगे गल म्लिखकोषई जेमें करती हैं करने कैने क्लिशन सेटकियर समय, जुटमाय समय, जे उडूरल साइपले Кानिकीन, जुटमाय स्वेल काका वैar क्युन आपको कि अभब लुग ऩाइक उपड़ा जा? कि यहाओ कि इस्या थेस्या निम्डशिक हान जड़ा लाइक तरहरा भाइको ने थे सब्हादर इसिंजें ही फोमेल नहीं हम एक पर कुछिए कि अबहले जा काल को यहाँ दिए छु कर दो ईब हैंगा है। यह औरी जते हैं बंढ़ो है। पहली तो मैं आप सकते मां भी मांगना चाहिए कि मैं चुत रही। जिसके वज़े से दोनों पाइदी का बहुत से सुखा है। और स्पेशली अभी का। पर मेरे पास ना और कोई रास्ता ही नी था सवाई चुत रहने की। क्योंकि जैसे अभी ने कहा की इक दरफ मेरी बहेंदी और एक दरफ दोनों पाइदी। कि मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा तक कि मैं क्या करता। इसे फिर मैंने चुत रहना साइट अपजा। बागी कोई गड़ा ना हुचा। कि इसे फिर मन में अभी के लिए क्या भी कुछ से अभी कंदेरी तुपिकी में आये और कंदेरी तुपिकी में अगर इसे मेरी आवाद बसद है तो मुझे इसकी आखों में इमात आए। मेरी बार जब मिले थे तो सुचा नहीं था कि हमारी बेहनी मुलाकात इसे मेर्णा साथ में सकती है। इसे ही कुछ है तुपिकी कि हार को इसकी तरफ खीचा चला जाता है। कहता है इसे प्याद समझ नहीं आता है। लेकिन इसमें पूप होगी है। अब्स्रेंजर कि लेकिर को बा Biraz यारा कि उस点द आता है। कि लौर य는 कि मेरी थे अचने झाता है। क सब में ये या